एक बार ही किया तो यारो प्यार क्या किया, प्यार होता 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 कई बार। कैसे तुझसे दिल ना लगाए कोई।
आज हम बात करने जा रहे हैं बॉलीवुड की एक ऐसी शादी के बारे में जिसके बारे में दर्शकों में आज तक काफ़ी जिज्ञासा है और ये जिज्ञासा होना बहुत ही स्वाभाविक है, क्योंकि इस जोड़ी के बनने से पहले दोनों ही जोड़ीदारों ने अलग-अलग लोगों के साथ कई बार अपनी जोड़ियां बनाई थी। रणबीर कपूर और Alia Bhatt आज ये दोनों पति-पत्नी के तौर पर साथ में रह रहे हैं और एक प्यारी सी बच्ची के माता-पिता भी बन चुके हैं। फिर भी न जाने क्यों अक्सर इन दोनों की शादी के लिए दर्शकों का मन शंका से घिरा रहता है। वैसे तो इसके कई कारण हैं, जिसमें सबसे बड़ा कारण है रणबीर कपूर की कैसनोवा इमेज और दूसरा पब्लिकली कुछ इवेंट्स जहां दोनों ही एक दूसरे के बारे में बातें करते हुए एक दूसरे की कमियों का खुलासा कर जाते हैं।
Hey darlings.
कैसे बहुत सारी लड़कियों के साथ लंबे समय तक अफेयर में रह चुके रणबीर की शादी Alia Bhatt से हो गई। कैसे रणबीर के लिए बचपन से क्रश होने का दावा करने वाली आलिया एक के बाद एक पांच लोगों के साथ अफेयर में रही। क्यों लोगों को आज तक ये शादी एक पॉजिटिव एनर्जी नहीं दे पाती?
के साथ में आरके सर, आरके सर, सर साथ में, साथ में, साथ में, राइट, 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 साथ में, साथ में,
साथ में, साथ में, Alia ma'am, Alia ma'am, साथ में, साथ में,
RK sir, RK sir, RK sir, आरके, आरके, आरके,
साथ में, साथ में,
आलिया मैम साथ में, हाँ, Alia ma'am,
Alia ma'am, Alia ma'am, साथ में, मैम, साथ में, मैम,
आरके, आरके इधर, RK, RK right, RK right, RK right, Alia, Alia साथ।
sir,
आज के इस वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे। आप बस बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ज्योति और आप देख रहे हैं Bollywood classic era.
Superpower you would love to possess and why?
Invis- Invisibility.
And why?
Because I'm an introvert and introverts love to be invisible.
Who would you go and like snoop on?
Nobody. I don't want, I'm not interested in anybody's life. Except my daughter's life.
Achha, you just want.
I'll probably.
आज हम बात कर रहे हैं कपूर खानदान के चश्मो चिराग रणबीर कपूर और उनकी बीवी Alia Bhatt के बारे में। रणबीर कपूर आजकल कुछ इंटरव्यू में अपनी कैसनोवा और प्ले बॉय की छवि को सुधारने की कोशिश करते हुए दिखाई देते हैं। वहीं ओवररेटेड एक्ट्रेस Alia Bhatt एक अजीब सी डेस्परेशन के साथ माय हस्बैंड माय हस्बैंड कहते हुए दिखाई देती हैं।
One thing my husband always, I mean, when he wasn't my husband, when he was my boyfriend as well.
Best gift, um, I've gotten was, uh, from my husband.
When, I mean, he wasn't my husband at the time, he was my boyfriend, but
आज जो सब इनके बारे में देखने और सुनने को मिल रहा है वो पूरी तरह से इनके अतीत से जुड़ा है। अगर बात करें रणबीर कपूर की तो उनके अफेयर्स के चर्चों की लिस्ट काफी बड़ी है,
बदतमीज दिल बदतमीज दिल बदतमीज दिल माने ना माने ना बदतमीज दिल बदतमीज दिल बदतमीज।
लेकिन यहाँ हम सबसे ज्यादा चर्चित लोगों के बारे में ही बात करेंगे। तो पहले रणबीर और दीपिका के प्रेम प्रसंग की बात करते हैं। रणबीर का प्रेम प्रसंग जब दीपिका के साथ चल रहा था तो ये सार्वजनिक तौर पर हर जगह दिखाई देते थे। दीपिका अपने चेहरे पर चमक लिए रणबीर के साथ अपने प्यार का पूरी तरह से ऐलान कर चुकी थी, लेकिन उनसे एक गलती हो गई जब अपने जन्मदिन की पार्टी में उन्होंने रणबीर को कटरीना से मिलवा दिया। ये बिल्कुल ऐसा ही था जैसे बिल्ली के आगे भरे दूध का बर्तन रख दिया गया हो। 2009 में अपनी फिल्मों अजब प्रेम की गजब कहानी और राजनीति के दौरान अब दीपिका पादुकोण की जगह कटरीना कैफ ने ले ली। उसके बाद 2010 में दीपिका ने खुलकर उनके साथ हुए धोखे के बारे में बातें की।
नैन परिंदे पगले दो नैन।
ऐसा हो कैसे गया यार?
गौरतलब है कि दीपिका ने ये भी बताया कि कैसे उन्होंने अपने बॉयफ्रेंड को रंगे हाथों चीट करते हुए पकड़ा था। इधर कटरीना को सलमान से शादी का कमिटमेंट नहीं मिल रहा था तो उन्होंने रणबीर कपूर को देखकर महसूस किया कि अब वे कपूर खानदान की बहू बन सकती हैं। इन दोनों का रिश्ता काफी लंबा चला, तकरीबन छह साल। यहाँ तक कि रणबीर ने कटरीना को और उनके परिवार को बहुत से मौकों पर अपने परिवार से मिलवाया। पर खबरों की माने तो नीतू सिंह को कटरीना बिल्कुल पसंद नहीं थी और शायद रणबीर कपूर भी अब इस लंबे सालों से चले रिश्ते से बोर हो चुके थे, सो ये रिश्ता भी टूट गया। और अब ब्रह्मास्त्र की शूटिंग के दौरान रणबीर कपूर और Alia Bhatt की दोस्ती शुरू हो गई। हालांकि इन दोनों के अफेयर्स के बारे में चर्चे शुरू हो चुके थे, लेकिन सब छिप छिप कर हो रहा था। इन दोनों ने अपने रिश्ते को स्वीकार किया जब दोनों एक कपल के तौर पर सोनम की शादी में साथ में दिखाई दिए। ये साल 2018 की बात थी। वहीं बात करें आलिया की तो वे अक्सर ये कहते हुए नजर आईं कि रणबीर उनके बचपन का क्रश है और वे हमेशा से ही रणबीर से शादी करना चाहती थीं। पर इस दौरान फिल्मों की शूटिंग के साथ-साथ Alia Bhatt के अफेयर्स भी चलते रहे। Alia Bhatt का अफेयर तीन गैर फिल्मी हस्तियों और तीन फिल्मी हस्तियों के साथ रहा, जिसमें से एक के साथ यानी रणबीर कपूर के साथ Alia Bhatt की शादी हो गई।
गैर फिल्मी बॉयफ्रेंड्स की बात करें तो सबसे पहला नाम रहा रमेश दुबे का, जो कि मुंबई के ही एक बड़े बिजनेस फैमिली से थे। दूसरा नाम रहा अली दादरकर का, जिनके साथ Alia Bhatt ने काफी अच्छा समय बिताया और घूमी फिरी। और तीसरे नंबर पर रहे कविन मित्तल, जो कि सुनील मित्तल जैसे बड़े बिजनेसमैन के बेटे थे। खबरों की माने तो आलिया उनसे शादी करना चाहती थी, पर मित्तल परिवार की तरफ से इस शादी को इजाजत नहीं मिली। फिल्मी दुनिया से नाम रहे सिद्धार्थ मल्होत्रा और वरुण धवन।
हुआ जो दर्द भी तो हमको आज कुछ ज्यादा हुआ।
और इन सब से दूर होते हुए 14 अप्रैल 2022 में आलिया रणबीर कपूर की दुल्हन बन गई। अब यहीं से शादी के लिए भी सवाल खड़े होने लगे। दरअसल 14 अप्रैल 2022 में हुई शादी के बाद 6 नवंबर 2022 में आलिया मां बन गई, यानी 6 महीने 21 दिन में Alia Bhatt मां बन चुकी थी। साफ जाहिर था कि वो शादी से पहले ही प्रेग्नेंट हो चुकी थी। हालांकि आज हालत ये है कि बहुत सी अभिनेत्रियां शादी से पहले प्रेग्नेंट हो जाती हैं, लेकिन बॉलीवुड के ये सो कॉल्ड मॉडर्न आज के लोग इसे छिपाने की कोशिश करते हैं। जाहिर है उन्हें इस बात से फर्क पड़ता है और फर्क पड़ने का कारण है आज का सवाल पूछता हुआ तेज तर्रार दर्शक। और वहीं से माना जाने लगा कि ये शादी रणबीर कपूर को Alia Bhatt की प्रेगनेंसी की वजह से ही करनी पड़ी होगी। यहाँ तक कि तापसी पन्नू से जब एक इंटरव्यू में पूछा गया कि आपने अभी तक शादी क्यों नहीं की है, तो उन्होंने जवाब दिया,
I'm not pregnant as yet. <laughs> So, not anytime soon. I shall let you all know. <laughs>
जाहिर था कि आलिया के इस तरह मां बनने के चर्चे न सिर्फ दर्शकों में बल्कि फिल्मी दुनिया के लोगों के बीच भी उठ रहे थे। संभवतः कपूर खानदान ने ये बात छिपानी इसलिए भी जरूरी समझी होगी क्योंकि पहले ही उनके बेटे की छवि काफी खराब थी। इस तरह इस प्रेगनेंसी ने इस शादी को अंजाम देने में एक अहम भूमिका निभाई होगी।
I just feel very very proud. See, वो काम कैसा करता है वो तो दुनिया बताएगी, वो मैं नहीं बोल सकती, अच्छा है बुरा है वो आप सबको पता है। But to be a good human being is what I feel proud. It's what I have contributed to him. You know, that's my upbringing. So जब कोई बोलता है ना अच्छा इंसान है तो मेरे को बड़ी खुशी होती है। उनको अच्छे संस्कार मिले हैं, उनको अच्छी अपब्रिंगिंग मिली है, will not hurt anyone. So that's what's all about.
कहीं ना कहीं दर्शक इसे मजबूरी की शादी मानते हैं।
खैर, आज ये शादी अपने तीसरे साल में है और Alia Bhatt रणबीर कपूर अक्सर एक दूसरे के बारे में कुछ ना कुछ कहते हुए पाए जाते हैं। रणबीर कपूर की छवि ऐसी रही है कि अक्सर उनका कोई भी एक्शन देखकर दर्शक उनके बारे में ज्यादा अच्छा नहीं सोच पाते, जैसे कि एक इवेंट में सीढ़ियों से उतरती आलिया के लहंगे को पैरों से हटाना, जो कि वाकई देखने में बहुत अच्छा नहीं लग रहा था। बात करें Alia Bhatt की, जहां वो एक वीडियो में रणबीर और अपने रिश्ते को ग्लोरीफाई कर रही हैं। उनके पति उनके होठों को कैसे पसंद करते हैं, ये बताते हुए उन्होंने अपने पति को लोगों से ट्रोल करवा दिया,
And then I rub it off. Because one thing my husband always, I mean, when he wasn't my husband, when he was my boyfriend as well, when I used to, we used to go out at night, he's like, wipe that off, wipe that <laughs> off, because he loves the natural color of my lip.
क्योंकि आज के समय में एक एक्ट्रेस पत्नी का पति इस कदर कंट्रोलिंग है, ये बात एक चर्चा का विषय बन गई। वहीं Alia Bhatt का मेरा पति, जो कि उस समय मेरा बॉयफ्रेंड था, का राग भी बेहद ही अजीब सा सुनाई देता है। ऐसा लगता है कि वो बार-बार ऐसा बोलकर खुद को यकीन दिलाना चाहती हैं कि अब रणबीर कपूर उनका पति है। साथ ही साथ दर्शकों को भी ये बताना उन्हें बेहद पसंद है। हालांकि दर्शकों को 2022 में ही पता लग गया था कि रणबीर कपूर अब Alia Bhatt का पति है और इन दोनों ने शादी से पहले प्यार भी किया था। उधर रणबीर भी एक वीडियो में आलिया को लाउड बोलने के बाद अपनी बात को थोड़ा आर्टिकुलेट करने की कोशिश करते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन अगर इस वीडियो को देखा जाए तो ऐसा लगता है कि रणवीर के लिए ये नॉर्मल नहीं, बल्कि इससे वो इरिटेट हो चुके हैं।
I hope she has my personality and not your personality, because I can't, uh, what's the word? Like Alia is a very loud personality, right? So I hope like Raha is a bit more like quiet and demure like me. So then we both can kinda handle Alia.
एक और इंटरव्यू में वो आलिया की बुरी आदत के बारे में बताते हुए कहते हैं,
Her bathroom habits of like throwing the towel somewhere and her makeup remover anywhere. I, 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 I have OCD, so like whenever she comes out of the bathroom, I can see a total mess.
Interview लेने वाला इंसान तो इनके दिल की बातें निकलवा लेता है, लेकिन जब रणबीर को अपनी पत्नी आलिया की बुरी आदत को बाहर बोलना पड़ जाए तो साफ जाहिर है कि वो काफी कहे और अनकहे मुद्दों पर इरिटेट हो चुके हैं।
One superpower you would love to possess and why?
Invis- invisibility, Because I'm an introvert and introverts love to be invisible.
And why? Who would you go and snoop on?
Nobody, I don't want, I'm not interested in anybody's life. Except my daughter's life.
Achha, you just want.
I'll probably just go and keep staring at her.
खैर, रणबीर कपूर आज 41 साल के हो चुके हैं और आज वो कहते हैं कि सब ट्राई कर लो, लेकिन बाद में घर का दाल चावल ही अच्छा लगता है।
मैं ही कहता था कि फिल्मों में कि लाइफ में थोड़ा बहुत टंगड़ी कबाब, कीमा पाव, हाका नूडल होना चाहिए। बट बॉस, ज़िंदगी के तजुर्बे के बाद दाल चावल ही बेस्ट है और कुछ नहीं है। जो आलिया है मेरी लाइफ में, वो दाल चावल में तड़का है, अचार है।
पर वो कहते हैं ना कि आदत तो इंसान फिर भी बदल सकता है, लेकिन फितरत नहीं बदलती, क्योंकि यही बात रणबीर कपूर ने दीपिका पादुकोण के लिए भी कही थी।
दीपिका इज दाल दाल चावल अच्छा लगता है, you know, it feels like going back home और द कंफर्ट ऑफ दाल चावल।
गौरतलब है कि आज के समय में बॉलीवुड जिस समस्या से गुजर रहा है, वहां अब इन सितारों को अपनी छवि का ध्यान रखते हुए डिवोर्स और दूसरी या तीसरी शादी करने से पहले बहुत सोचना होगा। इसको आप आमिर खान के उदाहरण से समझ सकते हैं, जहां उन्होंने पंद्रह-पंद्रह साल तक दो शादियां निभाई और फिर तलाक लिया। पर दूसरे तलाक के बाद जो क्रिटिसिज्म आमिर खान को झेलना पड़ा, शायद उस वजह से वो तीसरी शादी को अंजाम देने की हिम्मत नहीं कर पाए। अगर इस मुद्दे पर आप आमिर खान के बारे में हमारा वीडियो देखना पसंद करें तो वो भी हमारे चैनल पर मौजूद है। साथ ही टॉप राइट कॉर्नर में आप उसका लिंक देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज की ये कहानी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो आप हमें लाइक और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इससे हमारे चैनल को आगे बढ़ने में मदद मिलेगी। यदि आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स के ज़रिए अपनी बात कह सकते हैं। आप सुन रहे थे अपनी होस्ट और दोस्त ज्योति को। आज के लिए अब आपसे इजाज़त लेना चाहूँगी और फिर मिलेंगे एक दूसरे सितारे के जीवन की कहानी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार।